नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Motoroids में। मेरा नाम है अमित और ये यहाँ पर जो स्कूटर खड़ा है ये है हीरो का Pleasure Plus BS6 variant. Hero ने अब तक अपने बहुत सारे स्कूटर्स और बाइक्स को BS6 compliant कर दिया है। उनके सारे प्रोडक्ट्स BS6 compliant हैं, हालांकि उनमें से कुछ प्रोडक्ट्स अभी तक लॉन्च नहीं हुए हैं, लेकिन ये जो स्कूटर है ये लॉन्च हो चुका है और इसके बारे में हमारे पास पूरी जानकारी है। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें नई हैं, पावर, टॉर्क, एक्सेलरेशन में किस तरह का बदलाव आया है, फ्यूल एफिशिएंसी कैसी है और कीमतें क्या हैं। तो आ, सबसे पहले हम लोग ज़रा इंजन की बात कर लेते हैं। और यहाँ पर अगर आप इंजन देखेंगे तो आपको 110 cc BS6 compliant engine मिलता है, जहाँ पर आपको हीरो की X Sense program fuel injection technology मिलती है। आठ सेंसर्स मिलते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर पावर आउटपुट अगर आप देखेंगे तो 8 BHP का पावर आउटपुट है 7000 RPM पर, और टॉर्क जो है वो 8.7 न्यूटन मीटर्स की आपको मिलती है। यहाँ पर टॉर्क जो है ये torque-on-demand कहता है इसे हीरो, क्योंकि यहाँ पर थ्रॉटल पोजीशन सेंसर है जिसके द्वारा जो टॉर्क है ये ज़्यादा एफिशिएंटली डिलीवर हो पाती है। अब अगर हीरो की माने तो Pleasure Plus 110 जो है ये अपने BS6 अवतार में पहले से 10% ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंसी देता है और इसका acceleration भी पहले से 10% ज़्यादा है। इसके अलावा यहाँ पर Fuel Injection होने के कारण जो राइड क्वालिटी है, जो रिस्पॉन्स है इंजन का, जब आप रिस्ट अपनी राइट वाली घुमाते हैं तो ये ज़्यादा स्मूथ है और इसका जो स्टार्टिंग है वो भी ज़रा स्मूथ होगा। कोल्ड कंडीशंस में ये ज़रा ज़्यादा स्मूथली स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपके पास दो Variants हैं। एक यहाँ पर आपके पास self-start sheet wheel यानी कि जो स्टील व्हील है वो वेरिएंट है, और दूसरा जो वेरिएंट है वो self-start alloy wheel है। जो स्टील व्हील वाला वेरिएंट है उसकी कीमत है fifty four thousand eight hundred rupees ex showroom, और जो alloy wheel वाला वेरिएंट है वहाँ पर आपको fifty six thousand eight hundred rupees देने होंगे। ये बात हो गई स्पेक्स की। और यहाँ पर features क्या-क्या हैं, नए बदलाव क्या-क्या किए गए हैं। तो अगर आप इसका हेडलैम्प देखेंगे तो इसके चारों तरफ आपको एक क्रोम आउटलाइन मिलेगी और वो इसे एक रेट्रो लुक देता है, जो कि इसके लुक को ज़रा ज़्यादा प्रीमियम भी बनाता है। यहाँ पर आप अगर इस स्कूटर की सीट देखेंगे तो वहाँ पर आपको डुअल टेक्सचर मिलता है। जो राइडर वाला साइड है वहाँ पर आपको एंटी स्लिप टेक्सचर मिलेगा, ताकि जब आप ब्रेक करें तो आप आगे स्लाइड ना हो जाएं। उसके अलावा अगर आप इसका जो स्पीडोमीटर और इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखेंगे तो ये ज़रा फंकी लुक लिए हुए है। ये एक नया डिज़ाइन है। यहाँ पर आपको स्पीडो के साथ साथ ओडो मिलेगा, ऊपर फ्यूल गेज मिलेगी और कुछ टेलटेल लाइट्स मिलेंगी जिसमें engine malfunction, side stand indicator और टर्न इंडिकेटर्स भी मिलेंगे। इसके अलावा जो सामने एप्रन पर आपको हीरो का लोगो दिखेगा, ये अब एक थ्री डी लोगो है और ये देखने में ज़्यादा प्रीमियम लगता है। व्हील्स यहाँ पर जो है ये टेन इंचेस हैं आगे और पीछे दोनों ही तरफ। यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन नहीं मिलता है, लेकिन आपको ट्यूबलेस टायर ज़रूर मिलेंगे। एक बहुत ही अच्छी खासियत इस स्कूटर की जो है वो ये है कि अगर आप इस स्कूटर का इग्निशन वाला एरिया देखेंगे तो वहाँ पर आपको दो बड़े पॉकेट्स मिलते हैं जहाँ पर आप अपना सेलफोन रख सकते हैं या एक बॉटल रख सकते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक चार्जिंग यूनिट भी मिलती है। तो ये एक काफ़ी अच्छी फीचर यहाँ पर हीरो ने प्रोवाइड करवाई है। इसके अलावा आपको alloy wheel का ऑप्शन मिलता है और अगर आप इस स्कूटर को साइड से देखेंगे तो अब आपको यहाँ पर क्रोम एक्सेंट्स भी नजर आएंगे। यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, जहाँ पर जब आप एक ब्रेक लगाते हैं तो दोनों ही ब्रेक लगते हैं और बूट के अंदर आपको एलईडी लाइट भी मिलेगी। इसके अलावा इसका अगर आप फ्रंट एप्रन देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक क्रोम बो नज़र आएगा, जो कि इस स्कूटर के लुक को ज़रा और प्रीमियम बनाने के लिए इंट्रोड्यूस किया गया है। और उसी तरह का एक डिज़ाइन आपको पीछे टेल लैंप में नज़र आएगा, जो कि काफ़ी स्पोर्टी लगता है और काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। पीछे टेल लैंप के ऊपर भी आपको हीरो का एम्बलम नज़र आएगा। कुछ और चीज़ों की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आपको 130 mm के फ्रंट और रियर ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। व्हील का जो साइज़ है आगे और पीछे दोनों तरफ 10 इंच है और 90 सेक्शन टायर्स मिलेंगे आपको। 12 वोल्ट की 4 ampere hour maintenance free battery मिलती है और यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस आपको 155 mm का मिलता है। 4.8 लीटर्स का फ्यूल टैंक है और कर्ब वेट जो है वो है 104 केजीज का। सीट हाइट यहाँ पर हमको प्रोवाइड नहीं करी गई है और इस स्कूटर की कीमत मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। अगर BS6 scooters की आप बात करें तो 110 सीसी सेगमेंट में इसकी कीमतें काफ़ी अग्रेसिव हैं, काफ़ी अच्छी प्राइसिंग की गई है इसकी। और अगर आपको एक प्रैक्टिकल स्कूटर चाहिए जहाँ पर फीचर शायद एक दो कुछ कम हो लेकिन जिसकी कीमत बहुत एग्रेसिवली की गई हो और जो कि देखने में अच्छा लगे, तो मेरे ख्याल से प्लेजर प्लस जो है एक काफ़ी अच्छा स्कूटर है, काफ़ी अपीलिंग स्कूटर है और आपको इस स्कूटर को डेफिनेटली टेस्ट राइड करना चाहिए। और जो किफ़ायती स्कूटर्स हैं उनमें ये स्कूटर मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा केस बनाता है अपने लिए। तो अगर आपको 110 सीसी में एक किफ़ायती स्कूटर चाहिए तो आप डेफिनेटली इस स्कूटर की टेस्ट राइड लीजिए। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के द्वारा मैं आपको नए प्लेजर प्लस BS6 के बारे में सब कुछ बता पाया। जैसे ही हमारे पास ये स्कूटर अवेलेबल होगा हम इसका एक डिटेल टेस्ट राइड भी करेंगे, जिसमें हम आपको इसकी फ्यूल एफिशिएंसी, राइड परफॉर्मेंस और भी बहुत सारी डिटेल्स के बारे में बताएंगे। लेकिन तब तक के लिए ये वीडियो मेरे ख्याल से आपके लिए उपयोगी रहा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए Motoroids को, वो बेल नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबा दीजिए और हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कीजिए। अगली बार तक के लिए मैं आपका दोस्त अमित आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए rev hard, rev free and ride safe.